नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। प्रत्येक माह आने वाले प्रदोष व्रत भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए सबसे बड़ा दिन होता है। शुक्रवार को पड़ने वाले व्रत को शुक्र प्रदोष व्रत कहते हैं। इस दिन किए जाने वाले प्रदोष व्रत से सुख, समृद्धि और सौभाग्य का वरदान मिलता है, साथ ही रोगों से मुक्ति मिलती है। प्रदोष व्रत की पूजा शाम के समय प्रदोष काल में की जाती है। ये प्रदोष सूर्यास्त से लगभग एक घंटा पहले का समय होता है, जो प्रदोष काल कहलाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि श्रावण शुक्ल शुक्र प्रदोष व्रत साल 2021 में कब है, 19 या 20 अगस्त को। साथ ही जानेंगे कि त्रयोदशी की तिथि क्या रहेगी, पूजन की विधि क्या है, प्रदोष काल का समय क्या रहेगा, क्या है कथा व महत्व। साथ ही जानेंगे कि रोगों से मुक्ति के लिए आज के दिन कौन से उपाय करने चाहिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो आगामी त्रयोदशी एवं एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। त्रयोदशी तिथि के दिन व्रती को सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करे, पूजा स्थल को साफ एवं स्वच्छ करे, प्रदोष व्रत का संकल्प ले। पूजा स्थान में एक चौकी पर नए सफेद वस्त्र बिछाकर उस पर शिव परिवार या चित्र या मूर्ति को स्थापित करें। एक तांबे या मिट्टी के कलश में चावल भरकर रखें, फिर शिव परिवार का पूजन करें। फल और मिष्ठान का नैवेद्य लगाएं। प्रदोष व्रत की कथा को सुने या पढ़े। कपूर से आरती करें। पूरे दिन व्रत रखें, निराहार रहे। क्षमता अनुसार आवश्यकता हो तो फलाहार ले सकते हैं। इसके बाद प्रदोष काल में पुनः पूजन करें। प्रदोष काल सूर्यास्त से एक घंटा पूर्व और एक घंटा बाद तक का समय माना गया है। इस समय पुनः भगवान शिव की मुख्य पूजा संपन्न करें। शाम के समय प्रदोष काल में भगवान शिव को पंचामृत यानी दूध, दही, घी, शक्कर और शहद से स्नान कराएं। उसके बाद शुद्ध जल से स्नान कराकर रोली, मौली, चावल, धूप, दीप से पूजन करें। साबुत चावल की खीर और फल भगवान शिव को अर्पित करें। वहीं आसन पर बैठकर ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। उसके पश्चात शिव पंचाक्षरी स्रोत का 5 बार पाठ करें और अपने रोगों को दूर करने के लिए भोलेनाथ से प्रार्थना करें। अगर किसी व्यक्ति को शुक्र ग्रह से संबंधित कोई रोग हो तो सफेद चंदन में गंगा जल मिलाकर उसका लेप शुक्र प्रदोष के दिन शाम के समय शिवलिंग पर करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से रोगों से मुक्ति मिलती है। श्रावण शुक्ल शुक्र प्रदोष साल 2021 में 20 अगस्त 2021 दिन शुक्रवार को है। श्रावण शुक्ल त्रयोदशी तिथि का प्रारंभ होगा 19 अगस्त की रात दस बजकर चौवन मिनट पर और समाप्ति होगी 20 अगस्त की रात आठ बजकर पचास मिनट पर।
प्रदोष काल पूजा का समय रहेगा 20 अगस्त 2021 दिन शुक्रवार को शाम के छह बजकर छप्पन मिनट से आठ बजकर पचास मिनट तक उपलब्धि रहेगी पूजन के लिए एक घंटे चौवन मिनट की। शुक्र प्रदोष व्रत की कथा के अनुसार एक नगर में तीन मित्र रहते थे, राजकुमार, ब्राह्मण कुमार और तीसरा धनिक पुत्र। राजकुमार और ब्राह्मण कुमार विवाहित थे। धनिक पुत्र का भी विवाह हो गया था, लेकिन गौना शेष था। एक दिन तीनों मित्र स्त्रियों की चर्चा कर रहे थे। ब्राह्मण कुमार ने स्त्रियों की प्रशंसा करते हुए कहा कि नारीहीन घर भूतों का डेरा होता है। धनिक पुत्र ने ये सुना तो तुरंत ही उसने अपनी पत्नी को लाने का निश्चय कर लिया। तब धनिक पुत्र के माता पिता ने समझाया कि वे शुक्र देवता डूबे हुए हैं, ऐसे में बहु बेटियों को उनके घर से विदा करवा लाना शुभ नहीं माना जाता। लेकिन धनिक पुत्र ने एक नहीं सुनी और ससुराल पहुंच गया। ससुराल में भी उसे मनाने की कोशिश की गई, लेकिन वो जिद पर अड़ा रहा और कन्या के माता-पिता को उसकी विदाई करनी पड़ी। विदाई के बाद पति पत्नी शहर से निकले ही थे कि बैलगाड़ी का पहिया निकल गया और बैल की टांग टूट गई। दोनों को चोट लगी, लेकिन फिर भी वो चलते रहे। कुछ दूर जाने पर उनका पाला डाकुओं से पड़ा, जो उनका धन लूट कर ले गए। दोनों घर पहुंचे, वहां धनिक पुत्र को सांप ने डस लिया। उसके पिता ने वैद्य को बुलाया तो वैद्य ने बताया कि वो तीन दिन में मर जाएगा। जब ब्राह्मण कुमार को ये खबर मिली तो वो धनिक पुत्र के घर पहुंचा और उसके माता-पिता को शुक्र प्रदोष व्रत करने की सलाह दी और कहा कि इसे पत्नी सहित वापस ससुराल भेज दे। धनिक ने ब्राह्मण कुमार की बात मानी और ससुराल पहुंच गया, जहां उसकी हालत ठीक होती गई। यानी शुक्र प्रदोष के महत्व से सभी घोर कष्ट दूर हो गए। कहते हैं कि जो भी व्यक्ति इस दिन कथा सुनता या पढ़ता है, भगवान उसके सारे कष्ट दूर कर देते हैं।